What's up guys, welcome back to Indian Soldier 1, मेरा नाम है What's up guys, लेकर हैं आपके रहें आपके रहें बहुत इंट्रस्टिंग न्यूज, मैं जान तो बहुत दिनों से गेमिंग न्यूज के एपिसोड नहीं आए, क्योंकि कुछ खास गेमिंग न्यूज आ नहीं रही थी, लेकिन जैसे ही मुझे कुछ मसाल रिलीज विंडो, क्योंकि Sony ने अभी तक officially किसी platform पे Sony PlayStation 5 या Next Gen platform को reveal नहीं किया है, तो ऐसे में ये भी नहीं पता, जैसे Xbox Scarlet के बारे मैं मैं बता है कि वो Summer 2020 में release हो जाएगा, यानि कि Holiday 2020 Season में, तो PlayStation 5 की release rate क्या उसके आसपास होगी या नहीं, ये मैं आपको बताया हूँ, क् ये लीग से कह रही हैं, कि Sony PlayStation 5 launch होगा एक major AAA title यानि की first party exclusive के साथ, और वो होने वाला है God of War का next part, जी हैं guys, God of War का next installment launch होगा PlayStation 5 के साथ, और ये होने के chances हैं by the year end of 2020 या फिर early 2021, अब मुझे एक बात बताओ, Xbox Scarlet अगर Holiday 2020 Season में release हो जाता है, लेकिन Sony उसे पहले रिवील कर देता ह है, कि next God of War installment release होगी PlayStation 5 के साथ, early 2021 में, तो क्या आप लोग Xbox Scarlet के साथ चाहोगे, या फिर वेट करोगे PlayStation 5 का, नीचे comment section में जरूर ता देना, दूसरी news आ रही है, Naughty Dog Studios की तरफ से, Naughty Dog Studios अभी तक काम करा था, The Last of Us 2 पे और वो प्रोजेक्ट अब पूरी तरह से complete हो चुका ह है, लेकिन उसी के साथ-साथ Naughty Dog काम कर रहा है, एक और नई IP पे, एक नई installment पे, एक नई गेम पे, जो होने वाली है, बिल्कुल डिफरेंट, Uncharted और The Last of Us Series से, जो होगी सिरफ PlayStation 5 के लिए exclusive, और कहा ये जा रहा है कि ये होने वाली open world game, अब ये game GTA की तरह की होगी, या फिर इस open world game के बारे में सुनकर, क्या फील कर रहे है, क्या रेक्ट कर रहे है, नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता लेना, अगली न्यूज आ ये PlayStation Plus मेंबर्स के लिए, अगर आपके बास PS Plus मेंबर्शिप है, तो आपके लिए good news ये है कि Firewall Zero R, ये game है, जो कि exclusive PlayStation 4 पे, ये ए मतलब ये निए कि कल के बाद भी आप इस game को free में continue कर सकते हो खेलना, अगर आप इस game को भी download करके खेलते है, तो आपकी progress है, वो बात में continue हो सकती है, अगर आप इस game को बात में purchase कर लें तो, दोस्तों, next news एक बहुती sad news है, जो आ रही है PUBG से related murders को लेकर, और ये आ रही है PUBG स जगह है थाने वहां से, यहां पे भाई ने भाई को मार दिया, यानि कि दोनों की इस 18 साल से कम थी, और ये भाई ने दूसरे भाई को इसलिए मार दिया, क्योंकि वो इसको PUBG मोबाईल पे नहीं खेलने दे रहा था, मतलब यार ये कैसी news सुनके ना, दिमाग सखराब हो जा देम वेम की चकर में मत लड़ा करो, एकलीस ये तो एक ऐसी चीज है, जो मिल बाट के प्यास है के लिए करो, बाकी यार क्या ही कह सकते हैं, अब तो PUBG बहुत जगा पे बेहन भी हो गई थी, लेकिन उसके बाद भी ये हालत है, देख लो, ये वीडियो स्पॉंसर करीए 11WICKET अगर आप चाहते हैं, घर बैटे-बैटे, पैसा कमाना बिना किसी इंवेस्टमेंट के, तो ये सबसे अच्छा ऑप्शन है, क्योंकि यहाँ पर फ्री में साइन अप कर सकते हैं, और इसका लिंक जो है, इनकी आप, Google Play Store, Android के लिए भी अवेलेबल है, तो साइन अप करने के आपको अपना username, email और mobile number एंटर करना है, और आप दिख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है, कि आपको मिलेंगे 25 रुपीज on sign up, और अभी सबसे अच्छा option यह चल रहा है, कि अगर आप तुमें फ्रेंट को भी रेफर करते हैं, तो आपको 50 रुपीज मिल जाएंगे, तो अगर आप पूरा टुट्यूल दे आना चाहते हैं, तो आप menu में आने के बाद, how to play पे क्लिक करके, आप पूरे इनके points टेवल और क्या procedure है, वो जान सकते हैं, और इसी के साथ menu system के नीचे आपको मिल जाते हैं, बहुत सारे offers जो रोज अपडेट होते हैं, तो मैं गहता हू अभी जाहिए, डाउनोड कीजिए इस अप को अपने Android फोन पर या फिर जाहिए 11wickets.com पर और साइन अप कीजिए और जीतिए बहुत सारे पैसे, दोस्तों लास्ट न्यूज आ रही है, Google Stadia से एलेटिड यहाँ पर Sony ने एक statement दिया है, कि Google Stadia जैसी services को successful होने में at least two console generations और ल प्लिमेंट और successful होते हुए, क्योंकि Sony ने आप बोला है कि console based जो games होती है, वो फिर भी एक better option है instead of a monthly rental या monthly online services, क्योंकि सब ही के पास इतना अच्छा internet infrastructure मौजूद नहीं है, और यह बिल्कु सही बात भी है, क्योंकि हमें हाल फिलागने देखने को मिला है, कि जो story based game होती है, अब आपको subscription based services भी कोई problem नहीं होगी, तो ऐसा नहीं है, अभी बहुत time है, Google Stadia जैसी services को hit होने में, successful होने में, तो guys that's it, अगर वीडियो ची लगी तो like कर देना, comment कर देना नहींचा, अगर मैंने कोई major news मिस कर दियो, साथ ही में चैनल को subscribe, और इस वीडियो को share अपने friends के स Take care, bye-bye.